दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं एक ऐसे आर्मी चीफ की, जिन्होंने खुले आम प्रधान मंत्री इंदिरा गांधी की बात को नकार दिया था, जिसके बाद इंदिरा गांधी आग बबूला हो गई थी। यह बात 1971 की है जब पाकिस्तान ने अपने प्रांत पूर्वी पाकिस्तान पर कबजा कर लिया था, जिसके बाद हजारों शरणार्थियों ने भारत की ओर रुख किया। परिस्थितियों को देखते हुए उस वक्त मौझूदा प्राइम मिनिस्टर इंदिरा गांधी ने दस बजे कैबिनेट की बैठक बुलाई। और उन्हें नहीं पता है कि क्या करना है। ऐसे में इंदिरा गांधी ने सैम बहादुर से कहा कि मैं चाहती हूँ कि आप कुछ करें। मैं चाहती हूँ कि आप पूर्वी पाकिस्तान में प्रवेश करें। इस बात पर सैम बहादुर ने कहा कि आप जानती हैं कि इसका युद्ध है। पूर्व प्रधानमंत्री ने कहा कि अगर यह युद्ध है तो मुझे कोई आपत्ती नहीं है। सैम ने तपाक से पूछ लिया कि प्रधानमंत्री जी क्या आपने बाइबल पड़ी है। इस पर विदेश मंत्री सरदार स्वर्ण सिंह ने अपने पंजाबी ल सकता ना? आप हैं कौन? आपको तो सेना का कुछ पता ही नहीं है। आप सोचती हैं कि आप युद्ध के लिए तयार हैं मगर मैं आपको बता दूँ कि आज 28 अप्रेल है। हिमालय के दर्रे अब खुल चुके हैं और अगर चीनियों ने हमें अल्टीमेटम दिया तो हमें द तैनात कर दूँ इस प्रकार मेरे पास दो डिवीजन हैं जो अपने हत्यारों के बिना सेक्शनों और प्लाटूनों में तैनात हैं। उन्हें उनकी यूनिट तक वापस लाने में मुझे कम से कम एक महीना लगेगा। इसके अलावा असम में एक डिवीजन, आंधर प्रदे हरियाना और उत्तर प्रदेश में फसल की कटाई हो रही है। इसके बाद सैम ने क्रिश मंतरी फारूक एहमत से पूछा अगर इसके बाद देश में अकाल पड़ता है तो इसके लिए आप दोशी होंगे, मैं नहीं। सैम ने फिर कहा, मेरे बखतर बंद डिवीजन के पास क सैम केवल 13 जैक हैं। इस बात पर वित्त मंतरी यश्वंत राव ने सवाल किया। सैम केवल 13 ही क्यों। सैम ने जवाब दिया। क्योंकि आप वित्त मंतरी हैं। मैं पिछले डेड़ साल से आप से पैसे मांग रहा हूँ। और आप कहते हैं कि पैसे नहीं है। इसी कारण स खड़े होकर दूसरे किनारे को नहीं देख सकते मेरा आक्रमन सडकों तक ही सीमित रहेगा वायुसेना भी हमारा सहयोग नहीं कर पाएगी अगर आप चाहती हैं कि मैं पूर्वी पाकिस्तान में प्रवेश करूं तो मैं आपको 100% हार की गारंटी देता हूं इसके बाद सैम ने दो टूक से पूछा कि आप सरकार हैं क्या आप मुझे अपना आदेश देंगी अपने इंटर्व्यू में बात करते हुए सैम ने बताया कि मैंने शायद ही कभी किसी महिला को इतना क्रोधित होते हुए देखा होगा पूर्व प्रधान मंत्री इंदिरा गांधी का चेहरा पूरी तरीके से लाल हो गया था उन्होंने पलट कर कहा कि शाम को चार बजे कैबिनेट की बैठक होगी इसके बाद सैम ने टै कर लिया था कि प्रधान मंत्री उनसे उनका स्तीफा मांग लेंगे लेकिन शायद सैम हर चीज़ को लेकर इतने सटीक थे कि पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी के पास भी कोई और दूसरा विकल्प नहीं था आखिरकार इंदिरा गांधी ने सैम मानिक शौ की बात मान ली और उनसे दूसरी रणनीती बनाने के लिए कहा इसके बाद जब पूरी तैयारी के साथ आक्रमन किया गया तो इतिहास रच गया साल 1971 में जब युद्ध का आगाज हुआ तो यह युद्ध केवल 12 दिन यानि की 4 से 16 दिसंबर तक चला सैम मानिक शौ ने बांगला देश में मौजूद पाकिस्तानी सेना को ख़देडने के लिए एक साथ आर्मी, एयर फोर्स और नेवी का इस्तिमाल किया मानिक शौ ने 13 दिसंबर को पाकिस्तान के जर्नल से स्पष्ट रूप से कहा था कि आप आत्म समर्पन कर दें या फिर तो हम आपको मिटा देंगे आखिरकार पाकिस्तान के सेना जर्नल आमिर अब्दुल खान नियाजी ने 94,000 सेनिकों के साथ भारत के सामने आत्म समर्पन कर दिया हालांकि पहला और आखिरी किस्सा नहीं था जब सैम मानेक शौ पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी से किसी बात पर भिड़े थे बावजूद इसके इंदिरा गांधी और सैम मानेक शौ के संबंधों में कभी भी खटास नहीं आई सैम बहादुर ऐसे इकलोते आर्मी आफिसर थे जिन्होंने पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी को स्वीटी कहकर बुलाया था यह किस्सा खूब मशहूर हुआ एक दफा इंदिरा गांधी ने जनरल मानेक शौ से पूछा कि क्या आप जंग के लिए तैयार हैं इस पर जनरल साहब ने कहा कि आलवेज रेडी स्वीटी शायद इसका कारण यह भी है कि इंदिरा गांधी के पास उस समय में सैम मानेक शौ का कोई विकल्प मौजूद ही नहीं था देश की रक्षा करते हुए सैम बहादुर ने कई बार दुश्मनों की गोलियों को अपने सीने पर लिया बावजूद इसके उनके होसलों में रत्ती भर भी फर्क नहीं आया सैम बहादुर देश के आठवे चीफ अफ आर्मी थे और अगर उन्हें देश का सबसे दिलेर आर्मी चीफ कहा जाए तो शायद ही इस बात पर किसी को आपत्ती हो फिलहाल सैम मानिक शौ की जिंदगी पर आधारित विक की कौशल ने एक फिल्म बनाई है जिसने सोशल मीडिया पर मेला लूट लिया है आपको आर्मी चीफ की सच्ची कहानी कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं साथ ही ऐसे और वीडियोज के लिए मुझे फॉलो करना न भूलें जल्द ही फिर मुलाकात होगी एक नए वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार